दुनिया की सबसे तेज ट्रेन that means hyperloop बनाने के लिए पूरे दुनिया में होड़ मची है और इसी होड़ में भारत को अब एक काफ़ी बड़ी जीत मिल चुकी है। दरअसल हमारी रेलवे को ग्लोबल कंसल्टेंसी फर्म्स ने अप्रोच किया है। Systra, रोनाल्ड बर्गर, डोर्नियर और पीडब्ल्यूसी जैसे काफ़ी बड़े मेजर प्लेयर्स ने इंटरेस्ट दिखाया है भारत के लिए कि वो रेलवे को कंसल्टेंसी ऑफर करेंगे फॉर एम्बिशियस हाइपरलूप प्रोजेक्ट जो आईआईटी मद्रास डेवलप कर रही है। अब यहाँ पर टेस्ट ट्रैक भी डेवलप किया जाएगा जून से सितंबर इसी साल के दौरान, जहाँ 250 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड टेस्ट की जाएगी ऑन 400 मीटर हाइपरलूप पूरा ट्रैक बिछाया जाएगा। इसके बाद एक और खबर जानकर आपको काफ़ी अच्छा लगेगा कि भारत पूरे एशिया में अकेली हमारी ऐसी टीम थी जो कि स्पेसएक्स हाइपरलूप पॉड कंपटीशन 2019 के फाइनल्स तक गई। फर्दर अगर आप इनकी वेबसाइट देखोगे आविष्कार हाइपरलूप, काफ़ी सारे यहाँ पर प्रोटोटाइप डेवलप किए गए हैं ऑलरेडी। भारत तेज़ी से काम कर ही रहा है इस क्षेत्र में। लेकिन सबसे एक्साइटिंग बात यहाँ पर है रूट टेबल की। यहाँ पर आप देख सकते हो मुंबई दिल्ली के बीच अगर हम हाइपरलूप दौड़ाएं तो करेंटली कार से लगते हैं 20 घंटे, ट्रेन से लगते हैं 17, प्लेन से 2 आवर्स, लेकिन हाइपरलूप से लगेंगे मात्र एक घंटा। फिर मुंबई टू चेन्नई जो करेंटली प्लेन से दो घंटे लगते हैं तो हाइपरलूप से केवल एक घंटा लगेगा। वहीं चेन्नई टू बेंगलुरु केवल आधे घंटे में और कोलकाता टू दिल्ली एक घंटे में। सो डेफिनेटली पूरा गेम चेंजर होने वाला है ये टेक्नोलॉजी अगर भारत ने पूरी तरह से इसे डेवलप कर ली तो। फर्दर ये जो हाइपरलूप पॉड्स है यहाँ पर भी हमें अवार्ड मिला है। हाइपरलूप वीक 2021 हमने वन किया है for most scalable pod design और हम ग्लोबल टॉप फाइव में थे in mechanical propulsion and levitation award category. यहाँ पर आप कुछ प्रोटोटाइप्स भी देख सकते हो जो फिलहाल हमने डेवलप किए हैं। आगे चलकर इन पर काफ़ी इंटेंस टेस्टिंग परफॉर्म की जाएगी at 250 kilometres per hour speed. So इस तरह के फ्यूचरिस्टिक ट्रांसपोर्ट के लिए तो डेफिनेटली कमेंट्स में आप जय हिंद लिखिएगा और साथ ही में अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ शेयर कीजिए। See you soon in next video, till then good bye and take care.